नमस्कारम। हम आज asthma बीमारी का बारे में मैं कहना चाहता हूँ। ये asthma बीमारी कैसे आती है? शुरू में मामूली सर्दी पकड़ेगा। सर्दी पकड़ने के बाद थोड़ी दिन का बाद में, समय के बाद फिर जुकाम बन जाएगा। जुकाम का सर्दी का मतलब क्या है बोले तो सर्दी पानी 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 आता है, उसको बोलता है नज़ला, और इंग्लिश में कहता है रनिंग नोज। ये नज़ला सर्दी के बाद नीचे जुकाम, जुकाम का मतलब एक तरफ सांस जो नाक का जो हवा फ्री आता है एक तरफ से जमा हो जाता है, उसको बोलता है सर्दी, जुकाम। जुकाम का बाद धीरे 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 ये जो पित्त का जो कफ जो है ना नीचे लंग्स में आके रुक जाएगा, फेफड़ा में। फेफड़ा में जमा होके जो कफ, पित्त और कफ जमा होने का बाद सांस लेने के लिए बहुत तकलीफ रहेगा और उससे कुछ मुंह से सांस लेगा, नाक बंद हो जाएगा नज़ला सर्दी से, फिर श्वास मुंह से लेना पड़ेगा। तब जाके लेते लेते हुए जो बाहर का स्मेल, जो गंदी स्मेल अच्छी स्मेल समझ नहीं आएगा, सब इन दो मुंह का धोर जाएगा और फेफड़े में बैठ के जमा होके फिर ऊपर फेंक देता है श्वास, उसको बोलते हैं asthma. ये asthma बीमारी इस प्रकार से आना शुरू करता है। किसी को कहता है एलर्जी, मतलब एलर्जी का जैसा जो डस्ट वगैरह लगता है, दूर जो स्मेल आता है धुआं का, वो नाक में जाने के बाद चीख आता है, उसको बोलता है डस्ट एलर्जी। डस्ट एलर्जी भी एलर्जी है। और क्लाइमेट एलर्जी, कभी कभी ठंडी मौसम होता है, कभी कभी गर्म मौसम होता है, दोनों मौसम समान नहीं हो सकता है। ऐसा समान नहीं होने से कारण से वो बनता है, वो आ, इसका कहता है क्लाइमेट का एक प्रकार का श्वास का लक्षण आ जाता है और वो भी एक एलर्जी कहता है। और फूड खाता है जो भोजन वगैरह जो सूट नहीं होता है उसको वो फूड एलर्जी कहता है। ये सभी एक प्रकार के एलर्जी बनाया, सभी आइटम को एलर्जी बनते बनते सांस के अंदर में सांस का दमे का बीमारी आके बढ़ जाता है और ये asthma बीमारी कहता है। ये asthma बीमारी से और दूर होना चाहिए, सुधरना चाहिए। उसका एक प्रकार का पद्धति रहती है जो परहेज वगैरह, जैसा ठंडी पानी नहीं पीने का, कोल्ड ड्रिंक्स, आइसक्रीम, इस प्रकार का चीज़, मिठाई चीज़, जो मिठाई चॉकलेट आजकल जो निकला है बाज़ार में, ऐसे मीठी मीठी चीज़, ये ऐसा चीज़ कुछ कंट्रोल किया तो वो ऑटोमेटिक वो श्वास का बीमारी ठीक हो जाएगा और asthma भी ठीक हो जाएगा। कुछ कुछ अगड़म बगड़म चीज़ कुछ खाया तो उसी चीज़ पदार्थ से ये सर्दी बन के रहेगा, asthma बन के रहेगा, ना बैठ नहीं पाएगा, ना उठ नहीं पाएगा, ना चल नहीं पाएगा, ना बात नहीं कर पाएगा, कर नहीं पाएगा। इसी तरह इस प्रकार का asthma दम बहुत बहुत वीक कर देता है हार्ट को। जब तक ताकत है तब तक के लिए बहुत अच्छा रहेगा, जब ताकत उतर जाता है तो दम का अटैक बहुत ज़्यादा करता है। इसलिए ये सांस के बीमार से बचने का जो कारण परहेज, कुछ खाने पीने का जो अनाज, उसको थोड़ा सा कंट्रोल करना चाहिए। कंट्रोल का मतलब ठंडी चीज़, मीठा चीज़ छोड़ दिया तो उस जल्दी एलर्जी इफेक्ट अटैक नहीं करेगा, सांस का बीमारी भी नहीं आ सकता है। दही भी जैसे थोड़ा सर्दी पकड़ा दही खाएगा तो उसको कफ बन जाएगा, पित्त और कफ बनने के बाद फिर वो खांसते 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 फिर उसका बाद में फिर बहुत सांस का तकलीफ आ जाएगा। इससे बच के रहना ज़रूरी है। ठंडी चीज़ नहीं खाना चाहिए। सर्दी जुकाम और होने के लिए आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक्स ये सब का सब कंट्रोल करने से अच्छा रहेगा। इस asthma बीमारी के लिए सुधरने के लिए कुछ कुछ जड़ी बूटियाँ, जैसा बोलता है ayurveda, बोले तो ayurveda आ गया। ayurveda का मतलब जड़ी बूटी से ही आयुर्वेदिक का नाम रखा है। कुछ जड़ी बूटी से जैसा होता है और पीपली मूल, छोटी पीपल, बड़ी पीपल कहता है, और अजवाइनी और सौंठ, सौंठ उसका बाद में बंसुलोसिन, इलायची, छोटी इलायची रहता है, और दालचीनी जो चमड़ी चमड़ी द स्किन दाल दालचीनी, ये कुछ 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 आइटम मिला करके एक प्रकार का पाउडर बना करके सुबह उठ के और एक चुटकली डाल के दो चुटकली एक स्पून शहद में मिला करके खाली पेट में खाए तो वो सर्दी एलर्जी का शिकायत तो दूर हो जाएगा, बिल्कुल दोबारा नहीं सकता। ऐसा कुछ समय करना चाहिए, एक पंद्रह दिन का, एक महीना का, का ज़्यादा हो तो एक महीना का है तो धीरे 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 अट जाएगा। परहेज इसके लिए ठंडी आइटम छोड़ना चाहिए, सर्दी कोल्ड ड्रिंक को छोड़ दिया तो जल्दी से जल्दी बहुत अच्छी इंप्रूव आ जाएगा। क्या मिलाना चाहिए? सौंठ थोड़ा सा, अजवाइन थोड़ा सा, छोटी पीपल, बड़ी पीपल, और उसका बाद में बंसोलेशन, दालचीनी, उसका बाद में फिर सोप थोड़ा सा, ये कुछ कुछ आइटम मिलाना पड़ता है। संभान संभाग मिला दिया तो मिला के उसको कूट करके कपड़े में छान करके, कपड़े में छान के बारीक पाउडर हो जाएगा। मिला करके एक काली सुबह सुबह एकदम काली पेट में एक स्पून दवा, दो स्पून में शहद मिला कर रखा चाट लीजिए, फौरन रूप से ठीक हो जाएगा सर्दी जुकाम एलर्जी, फिर दोबारा नहीं आ सकता है। डाइट कंट्रोल के साथ में बहुत अच्छा रहेगा, asthma के लिए ये काम करेगा। उसको कहता है हिंदी में सीतोपलादी चूर्ण कहता है। सीतोपलादी चूर्ण ये सब आइटम मिलाने का बाद ही सीतोपलादी नाम एक रखा है। तो सीतोपलादी चूर्ण मिला के दुकान में आयुर्वेदिक का शॉप में मिलता है, पर वो रेडीमेड है। जैसा गुरुजी ने स्वयं नाड़ी देख करके उसके लिए कौन से कौन से आइटम मिलाना चाहिए उसका मुताबिक उसका मिला के बना के देने से जल्दी ठीक हो जाएगा। वही नाम से सीतोपलादी मिलता है, सूरण मिलता है, वो धीरे धीरे काम करेगा। अगर फ़ायदा नहीं हो तो नुकसान नहीं करेगा, फ़ायदा करेगा जरूर करेगा, थोड़ा समय का है तो। जी, ये asthma बीमारी का इलाज। नमस्कारम, नमस्कार।